Hello everyone, you all are watching IAS PCS Simplified और ये है तीस जन जैन का शेड्यूल, ठीक है ना। BPSC 68 प्रीलिम्स की हमारी जो शेड्यूल चल रही है, आज है उसका इक्कीसवां दिन, ठीक है ना, इक्कीसवां दिन है। और ऑलरेडी हम लोगों ने बहुत सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए हैं, लगभग सारे सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिए, ठीक है ना। जो हमारे ऑलरेडी फिनिश सब्जेक्ट है ना, उसको एक बार नजर, उसमें एक बार नजर डाल लेते हैं। हमारा ऑलरेडी सब फिनिश सब्जेक्ट है हिस्ट्री, Polity, ज्योग्राफी की हम लोगों ने already Indian and world geography finish कर दिया है। जितना bpsc के लिए जरूरत है उससे ज़्यादा दिया है, ठीक है ना। तो उससे ज़्यादा जाने की भी जरूरत नहीं है, आपको इतने पे खुद को कंट्रोल रखना है और खुद को उसको बार बार रिवाइज करना है। रिवाइज कैसे करना है उसके लिए आपको मैंने प्रॉपर एक बता दिया है कि आपने जो भी मैंने पूरे ghatnachakra की सीरीज चलाई है ना, उसमें आपने कुछ ना कुछ तो मार्क किया ही होगा जहां आप फंसते होगे, ठीक है। <clears throat> जहां आप फंसते होगे वहां कुछ ना कुछ तो मार्क करके रखा होगा, नहीं भी रखा होगा तो कुछ तो सिंबल डाला होगा, तो उसको जाके रिविजिट करना है। पूरी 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 की पूरी चैप्टर को नहीं रीड करना है, जहां पे आप फंसते हो वहां जाके रीड करना है, ठीक है ना। जैसे लॉर्ड कैनिंग हो गया, लॉर्ड हार्डिंग हो गया, लॉर्ड लिनलिथगो हो गया, तो इनमें से कहाँ कौन किस चीज़ में बिजी थे, कौन क्या करते थे, तो इन चीज़ों का ख्याल रखना है, ठीक है ना। तो बट बेसिक जहाँ पे आप भूल जाते हो ना, उसको याद किया करो, ठीक है ना। चलिए, उसके बाद हम लोगों ने बिहार स्पेशल का मेजर सेगमेंट कर लिया, लगभग 95% तो कर ही लिया है, जितना जरूरत है उतना तो कर लिया है। फिर हम लोगों ने साइंस, अच्छा साइंस की मेरी जो फिजिक्स की कंप्लीट प्लेलिस्ट है, एक ऑप्टिक्स का चैप्टर रह गया है जिसकी ऑब्जेक्टिव कराना बचा हुआ है, और एक केमिस्ट्री में मेरे पास चार या पांच चैप्टर बचा हुआ है। मैं इतना तो श्योर देता हूँ कि एग्जाम से पहले वो खत्म हो जाएगा, आप थोड़ा पेशेंस रख लो, मैं पक्का करा दूंगा उसे, ठीक है। और उसके बाद करंट अफेयर्स तो हम लोगों ने लगभग दो बार, एक बार करके दूसरी बार रिवाइज भी किया है, ठीक है ना। तो हमारा लगता है कि मेजॉरिटी ऑफ पोर्शन फिनिश है, तो अब अब जो टाइम आया ना, वो अब आया आप, आपके खुद के कोर रिवीजन का, मतलब अब आपके कोर रिवीजन का टाइम आया है, ठीक है ना। एक चीज़ का ख्याल रखना है कि मैं अभी अपने टेलीग्राम ग्रुप पे छोटे छोटे स्निपेट डालूंगा, उसको आप एकदम रट के जाना है, ठीक है ना। जैसे कल ही मैंने वो डाला है, जो भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के जो एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट इंपोर्ट्स की जो, या फिर जो प्रोडक्शन की डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स है सीरीज वाइज, उसको आप याद कर लेना, उससे एक क्वेश्चन श्योर शॉट आता है, ठीक है ना। चलिए <clears throat> आज जो हम लोग टॉपिक लेंगे, टॉपिक फॉर टुडे क्या रहेगा ये हम लोग देख लेते हैं। तो आज मैं इंट्रोड्यूस किया हूँ इकोनॉमिक्स को, इंट्रोड्यूस कर दिया हूँ, ठीक है। इकोनॉमिक्स को इंट्रोड्यूस करने के लिए जो देखो बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं होना है, जो मैं बता रहा हूँ बस उतना ही करना है। <clears throat> पहले आपको ल्यूसेंट की बुक निकालनी है, सोर्स एक ही रखना है, सोर्स को मैंने ऑलरेडी फिक्स रखा है ल्यूसेंट, इससे बाहर जाना ही नहीं है ल्यूसेंट इकोनॉमिक्स के लिए। तो सबसे पहला हम लोग हम लोग देखेंगे planning commission and NITI Aayog. Planning commission NITI Aayog की पूरी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखना है। नीति आयोग कहने का मतलब national institute for transforming India, इसके बारे में पूरा हिस्ट्री जानना है आपको, ठीक है ना। प्लानिंग कमीशन जो जितनी प्लानिंग कमीशन टिल डेट तक हुई है उसको एक बार इसकी रिवाइज कर लीजिएगा और उसकी हिस्ट्री जान लीजिएगा, ठीक है ना। <clears throat> अच्छा, उसके बाद हम लोग करेंगे बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन, जैसे नाबार्ड हो गया, जैसे एसबीआई हो गया, उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को थोड़ा सा जानना है, बहुत ज़्यादा नहीं। ल्यूसेंट में हा, हाफ या एक पेज दे रखा है, ठीक है, उसको एक बार पढ़ लेना, बस एक बार गुजर जाना है पढ़ के, बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है ना। उसके बाद तीसरी टॉपिक को मैंने जो रखा है ना, वो है आपको बेसिक्स ऑफ मनी बैंकिंग, तो इसको कर लेना है, ठीक है, आराम से करना है, कोई धड़फड़ाने की जरूरत नहीं। ये तीन चीज होने के बाद हम लोग मूव करेंगे नेक्स्ट टॉपिक पे, उसको कहेंगे सेंसस। <clears throat> सेंसस, ठीक है ना। चलिए, इसमें क्या करना है आपको, इंडिया एंड बिहार का आज आपका आज का टारगेट है आज पूरे दिन का, इंडिया और बिहार के सेंसस को अच्छे से करना है। इंडिया के सेंसस को किसी भी यूट्यूब चैनल से सुन लीजिए, बिहार के सेंसस को आप लिख लिख के याद कीजिए, ठीक है ना। <clears throat> बिहार के सेंसस पे आपका ज़्यादा फोकस भी होना चाहिए, क्योंकि बिहार का सेंसस ज़्यादा पूछता है, तो आपका ज़्यादा फोकस बिहार सेंसस पे होना चाहिए। पूरा अच्छे से एक एक टॉपिक, कहाँ पे कितनी पॉपुलेशन है, डेंसिटी कितनी है, फिर सेक्स रेशियो क्या है वहाँ का, फिर एजुकेशन बैकग्राउंड क्या है, एजुकेशन क्या है, एक एक चीज़ को अच्छे से, मॉर्टेलिटी रेट क्या है, टीएफआर क्या है, पूरे का पूरा, मतलब कहीं से कुछ मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> ये हो गया। उसके बाद फिर हम लोग करंट करंट अफेयर वाले सेगमेंट में चलेंगे। करंट अफेयर में क्या करना है, आज जो मैंने प्लेलिस्ट में अक्टूबर, नवंबर, अगस्त इस तीन महीने का करंट अफेयर कर रखा है, टॉप थ्री हंड्रेड एमसीक्यू, उसको जाना है वन पॉइंट फाइव के स्पीड से एक एक बार सुन जाना है, बस ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ। या फिर अगर आपके पास स्पीडी बुक है तो आप उससे पढ़ जाओ इस तीन मंथ की, तीन मंथ की वीडियो, तीन मंथ की वो वन लाइनर करंट अफेयर। हाँ, अगर कम टाइम में पढ़ना है तो वीडियो देख लेना, नहीं तो खुद से कर लेना रिवाइज, ठीक है ना। एक चीज़ और, मैंने आई दृष्टि बुक की ज्योग्राफी डाली है, ठीक है ना, कंप्लीट ज्योग्राफी को मैंने डाल दिया आई दृष्टि की बुक को। आप एक बार देखो, उसमें अगर आपको कुछ कमी लगता है तो वो भी बताओ, लेकिन एक बार उसको देख लो 1.5 के स्पीड से, बहुत कुछ एक बार में तो याद नहीं होगा बहुत सारा चीज़, क्योंकि उसमें इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी है। और आप एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन उससे करके आओगे। आप देख लो 67, 66 जो भी पेपर उठा के देख लो उसमें उससे क्वेश्चन है, तो आपको उससे ज़्यादा भटकने की भी जरूरत नहीं है। कहीं से कुछ एमसीक्यूज लगा लेना अगर आपको लगेगा कि अगर आप कंफर्टेबल फील ना हो, क्योंकि उसमें लैंग्वेजेस कम लिखी है, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है, तो आप कहीं से कुछ थोड़े बहुत क्वेश्चंस लगा लेना। लेकिन मैं फिर भी सजेस्ट करूँगा बिहार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बाहर नहीं जाना है और पूरी की पूरी दृष्टि बुक को दो बार सुन लेना है, ठीक है ना। और उसके बाद government central schemes and state schemes 2015 से लेकर 2022 तक, इस पे हमको अपना फोकस रखना है। मैंने भी इसको प्लेलिस्ट में डाला है, आप वहां से देख लेना। काफ़ी तो इन्फॉर्मेशन नहीं है लेकिन स्पीडी लाइक है और हमें उतना ही जरूरत है, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा हमें विजन या फिर कहीं पर जाके शिफ्ट नहीं होना, ठीक है ना। तो आज की शेड्यूल इतनी है। अब बताइए मुझे, अब तो कुछ बचा ही नहीं हमारे पास, ठीक है ना। हम लोगों ने already history, polity, geography, Bihar specific, science, current affairs और कर लिया है। अब इकोनॉमिक्स जो चल रहा है और छोटे छोटे टॉपिक्स को हम इंट्रोड्यूस करेंगे डेली के लिए। अब आप जो पीछे रह गया ना उसको थोड़ा थोड़ा करके रिवीजन सेगमेंट, वैसे मैंने रिवीजन सेगमेंट मैं खुद डाल देता हूँ, आपको खुद से करने की भी जरूरत नहीं है। इसके बाद हम लोग हिस्ट्री सेगमेंट स्टार्ट करेंगे, हिस्ट्री की रिवीजन स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। चलिए, this is all about today schedule. आराम से करते चलिए पूरे टाइम है। और अगर आप नहीं जुड़े हो मेरे टेलीग्राम से तो जुड़ जाओ IASPCS Simplified से, ठीक है ना। वहाँ मैं छोटे छोटे स्निपेट्स डाल रहा हूँ, उससे फ़ायदा तो ज़रूर होगा, ये ये तो मुझे पता है, ठीक है ना। Thank you.